नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल sangeeta's corner में। आज मैं लेके आई हूँ बिहार के छठ पर्व का प्रसाद यानी ठेकुआ की रेसिपी फ्रेंड्स, वो भी परफेक्ट मेजरमेंट के साथ और खस्ता और crispy thekua बनाने के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हो तो SUBSCRIBE करके बेल आइकन को ऑन करके ऑल पे जरूर क्लिक कर लीजिएगा। तो बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं फ्रेंड्स आज का ये बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी। तो सबसे पहले फ्रेंड्स एक बोल लेना है, उसमें मैं ले रही हूँ आधा कप चीनी, उसके साथ ही लेंगे आधा कप दूध। तो दूध मैंने रूम टेम्परेचर का लिया है और इन दोनों को अच्छे से हम लोगों को घोलना है। इसकी जगह आप पिसी हुई चीनी ले सकते हैं। यदि आप पिसी हुई चीनी ले रहे हैं तो तीन चौथाई कप लें और पिसी हुई चीनी लेने से क्या होगा कि दूध में जल्दी घुल जाएगा, तो ये चीज़ आप कर सकते हैं। और इसको हम लोग बीच-बीच में घोलते रहेंगे और बाकी की भी तैयारी करते रहेंगे। तो उसको मैंने साइड में रख लिया है और उसके बाद मैंने एक बड़ा सा बोल लिया है, इसमें मैं ले रही हूँ दो कप गेहूं का आटा। तो ट्रेडिशनली पारंपरिक तरीके से जो ठेकुआ बनता है वो गेहूं के आटे से ही बनता है, लेकिन ये जो ठेकुआ है मैदे से भी आप बना सकते हैं, सूजी से भी बना सकते हैं और ये सबकी रेसिपी मेरे चैनल पे है। आई बटन में आप चेक कर सकते हैं, सारे ठेकुआ की रेसिपी आपको मिल जाएगी, लेकिन सारे अलग-अलग तरीके से बताए हुए हैं। इसके साथ ही मैं यहाँ पे आधा चम्मच सौंफ ले लिया है और आधा छोटा चम्मच कुटी हुई इलायची मैंने लिया है, आप पिसी हुई इलायची भी ले सकते हैं। उसके साथ ही मैं यहाँ पे ले रही हूँ कटी हुई नारियल, जो सूखी नारियल होती है फ्रेंड्स, उसको बारीक मैंने काट लिया है, जिसे खोपरा नारियल या फिर गड़ी भी कहते हैं। उसके साथ ही मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो चम्मच घी। यदि जमा हुआ घी है तो आप दो चम्मच लें, लेकिन यदि आप मेल्टेड घी है, यदि गर्मियों में बना रहे हैं तो आप चार चम्मच घी ले यहाँ पे लेना है। उसके बाद इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करना है फ्रेंड्स, और इसको आराम से मिक्स करें। तीन से चार मिनट तक अच्छे से रब करते हुए सारी चीज़ों को आपस में मिक्स करेंगे। आटे में अच्छी तरह से घी मिक्स होना चाहिए, तभी आपका जो ठेकुआ वो खस्ता बन पाएगा। और इसमें यदि सौंफ का फ्लेवर आपको पसंद नहीं है तो उसको स्किप कर सकते हैं, यदि इलायची का भी फ्लेवर पसंद नहीं है तो उसको भी स्किप कर सकते हैं, या फिर दोनों में से एक डाल के आप इसको बना सकते हैं। तो ये देखिए, रब करते हुए तीन से चार मिनट के बाद जब इस तरह से मुट्ठी बनने लगे तो इसका मतलब है कि मोइन बिल्कुल अच्छे से लग गई है। और ये देखिए, दूध और चीनी का जो घोल था वो भी बन गया है, मतलब चीनी अच्छे से घुल गई है। तो इस मिक्सचर को हम लोग थोड़ा-थोड़ा डाल के हम लोगों को डो बनाना है, लेकिन हमें आटा नहीं लगाना है, यानी कि गूंदना नहीं है, जस्ट इसको बाइंड करना है। और खस्ता ठेकुआ बनाने का सबसे बड़ा ट्रिक है फ्रेंड्स, उसका आटा जो है, उसका जो डो है वो बहुत अच्छा लगना लगना चाहिए। तो उसके लिए ना बहुत हार्ड टाइट आटा लगाएंगे हम लोग, जिससे कि crispy thekua बन सके। तो बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा ये दूध और चीनी का मिक्सचर डालेंगे एक साथ, बिल्कुल भी सारा नहीं डालें।
और ये जो मैंने मेजरमेंट बताया ना, दो कप आटे में आधा कप चीनी और आधा कप दूध, वो परफेक्ट है। यदि आप आटा ज़्यादा ले रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग आप दूध और चीनी का जो मेजरमेंट है उसको बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा डालने के बाद इस तरह से अच्छे से मिक्स करेंगे, अच्छे से हाथों से रब करते हुए और एकदम कड़ा, एकदम टाइट आटा जो है हम लोग लगा के तैयार करेंगे। जस्ट सारी चीज़ें आपस में बाइंड होनी चाहिए। जब हम लोग हाथों में इसको लेंगे इस तरह से तो ये एक जगह मुट्ठी बननी चाहिए, लड्डू बननी चाहिए। बस इतना ही इसमें दूध और चीनी का घोल डालेंगे। और ये देखिए दो चम्मच जैसा दूध और चीनी का घोल बच गया, उसको हम लोग साइड में रख देंगे। आप इसे चाय में यूज कर ले या फिर कोई भी मीठी चीज़ बनाने में। तो सबसे पहले फ्रेंड्स एक छोटा सा बॉल तोड़ेंगे, नींबू से भी छोटे साइज का। बहुत बड़ा बनाते हैं तो ठेकुआ फिर बड़ी बनेगी या फिर मोटी बनेगी, तो मैं मीडियम साइज के बना रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे बिना सांचे का आज ठेकुआ बना रही हूँ। तो सबसे पहले इस तरह का ग्रेटर लेंगे जो कि हर घर में अवेलेबल होता है, और उसके उल्टे साइड में, खुरदुरे साइड में इस तरह दबा के और सेप बना लेंगे। तो ये देखिए कितना अच्छा डिज़ाइन उकेर के आता है। तो आप चाहें तो इस डिज़ाइन के बना सकते हैं या फिर इस तरह का छन्नी सबके घर में होता है तो उसके भी उल्टे साइड में इस तरह से दबा के और बहुत ही सुंदर गुड्डे बिस्किट का इसमें डिज़ाइन आ जाता है। तो आप चाहें तो ये डिज़ाइन बना सकते हैं या फिर आप बॉल को हाथों से इस तरह से प्रेस करके सिंपल इस तरह भी बना सकते हैं। और इस तरह के साइडों में जो क्रैक्स आते हैं ना फ्रेंड्स, यदि ये क्रैक्स आ रहे हैं आपके ठेकुआ में, यानी कि आपका ठेकुआ बहुत ही क्रिस्पी बनने वाला है। उसके बाद क्या करेंगे ना, तीसरे डिज़ाइन के लिए इस तरह फॉक से चार निशान बना देंगे आधे आधे जगह पे, तो इस तरह का बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बन के आता है। चौथा डिज़ाइन जो मैं बताने जा रही हूँ वो है कि इस तरह से हाथों में प्रेस कर लेंगे और कोई भी चम्मच के उल्टे साइड से इस तरह से हम लोग चारों तरफ घुमा घुमा के दबा लेंगे। तो इस तरह बीच में बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बन के तैयार हो जाता है। ये देखिए, तो यहाँ मैंने चार डिज़ाइन बताए हैं फ्रेंड्स। यदि आपके पास ठेकुआ बनाने के सांचा नहीं है फिर भी आप बहुत ही सुंदर बना सकते हैं और इनमें से आप कोई भी डिज़ाइन के ठेकुआ बना सकते हो। तो मैं यहाँ पे गुड्डे बिस्किट के ठेकुआ बनाई हूँ। तो यहाँ पे देखिए दो कप आटे से सत्रह से अट्ठारह ठेकुआ बन के तैयार हो जाते हैं। इसको अब चलते हैं फ्राई करने की तरफ। तो हमें मीडियम गरम तेल चाहिए ठेकुआ को फ्राई करने के लिए और इसमें एक छोटा सा टुकड़ा डाल के हम लोग इसको चेक कर लेंगे कि तेल परफेक्ट गरम है कि नहीं है। तो तेल बिल्कुल परफेक्ट है फ्रेंड्स। और ट्रेडिशनली या फिर chath puja के प्रसाद के लिए ये ठेकुआ को घी में फ्राई किया जाता है, गुड़ के साथ बनाया जाता है। गुड़ वाली रेसिपी भी है मेरे चैनल पे, चीनी वाली भी रेसिपी है, मैदा और सूजी डाल के भी रेसिपी है। तो बहुत तरह की thekua recipe मैंने ऑलरेडी डाला है फ्रेंड्स और उसे आप लोगों ने बहुत चाहा है, बहुत सराहा है। तो आप जा, यदि आपसे मिस हो गया है तो आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आई बटन में मिल जाएगा, मेरे चैनल पे भी मिल जाएगा, तो आप जाके चेक कर सकते हैं। इसको डालने के बाद फ्रेंड्स एक मिनट के बाद ही इसको हम लोग फ्लिप करेंगे और जितना तेल में ईजीली आए उतना ही ठेकुआ हम लोग डालेंगे। और फिर पलट, पलटने के बाद फिर से एक दो मिनट फ्राई करने के बाद ही इसको हम लोग दूसरे साइड के लिए पलट लेंगे। तो इस तरह से दो दो एक एक मिनट के गैप में इसको उलट पुलट करके फ्रेंड्स टोटल हम लोगों को चार से पाँच मिनट लग जाएंगे एक बार के ठेकुआ को फ्राई करने में। और जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए, इसका कलर एकदम ब्राउन ना हो जाए, गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, तब तक इसको फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए चार से पाँच मिनट के अंदर ही ये बहुत ही सुंदर से फ्राई हो गया है फ्रेंड। और फ्लेम को लो पे नहीं रखेंगे, मीडियम पे नहीं रखेंगे, लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करना है। और ये देखिए इसका कलर और इसमें जो क्रैक्स आए हैं ना, उसको देख के आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितना क्रिस्पी बना है, कितना क्रंची बना है। तो इसको एक प्लेट में निकाल के रख लेते हैं फ्रेंड्स, और बाकी के भी thekua सेम इसी प्रोसेस से फ्राई करके तैयार कर लेते हैं। तो इस बार मैं चार चार की जगह पाँच thekua डाल रही हूँ क्योंकि तेल में स्पेस था। और बहुत ही इजी रेसिपी है फ्रेंड्स और बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। यदि आप सर्दियों में बना रहे हैं तो इसे गुड़ और घी के साथ बनाइए, ये सुपर टेस्टी लगता है, बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। तो इसे चाय के साथ या फिर शाम के स्नैक्स में ऐसे भी बच्चों को दे सकते हैं। और यहाँ देखिए हमारे सारे thekua बन के बिल्कुल तैयार हैं, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही क्रंची। और यहाँ पे मैंने सारे thekua को फ्राई कर लिया है फ्रेंड्स, बहुत ही फटाफट हो जाते हैं। और इसे आप एयर टाइट कंटेनर में भर के दस दिन तक आराम से खा सकते हैं। इसका टेस्ट बिल्कुल चेंज नहीं होता और ना ही ये ख़राब होता है। ये देखिए ये कितना क्रंची लग रहा है देखने से ही। और यदि आप आटा को गीला कर देंगे तो इतना क्रंची नहीं बन पाएगा। तो इसका मैं एक आवाज़ सुनाती हूँ आपको। तो आपने आवाज़ सुना ना फ्रेंड्स, ये कितना क्रिस्पी है। अब मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि इसका अंदर का टेक्सचर कैसा है। ये देखिए जितना क्रिस्पी और क्रंची ऊपर से है ना, उतना ही सॉफ्ट माउथ मेल्टिंग, बिल्कुल गुड्डे बिस्किट के जैसा मुंह में घुलने वाला thekua बनके यहाँ तैयार है फ्रेंड्स। तो उम्मीद करती हूँ आज का ये बहुत ही बिहार का traditional recipe और chath puja का मेन प्रसाद आपको पसंद आया हो। पसंद आया हो तो प्लीज़ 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 एक लाइक करके ही जाइएगा। और मुझ आप मुझे Instagram में भी फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो प्लीज़ वहाँ मुझे फॉलो कीजिए मेरे लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my all.